हेलो डियर स्टूडेंट्स, हम लोग पढ़ेंगे आज चैप्टर Manufacturing Industries. सबसे पहले हम देखेंगे काउंसिल ने इस चैप्टर के लिए क्या सिलेबस इशू किया है। ठीक, तो Manufacturing Industries में सबसे पहला पॉइंट है जो हमें पढ़ना है वो है क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन एंड Importance, यानी कि Manufacturing Industries का क्लासिफिकेशन और Importance. दूसरा पॉइंट है Agro based Industries. इसमें हमें पढ़ना है Agro based Industries में शुगर इंडस्ट्री और टेक्सटाइल इंडस्ट्री। ठीक है, टेक्सटाइल में हमें दो इंडस्ट्री पढ़नी है केवल, वो है कॉटन टेक्सटाइल और सिल्क टेक्सटाइल। Then हमारा mineral based, mineral based industry, और इसमें हमें पढ़ना है iron and steel industry industry. और आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री में हमें केवल दो Industries देखनी है, एक तो देखनी है टिस्को, टिस्को मतलब Tata iron and steel company, और दूसरा देखना है राउरकेला। इसके अलावा हमें देखना है पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री, पेट्रोकेमिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स। ये है हमारा सिलेबस। दूसरी चीज़, एक अच्छी स्ट्रेटजी के लिए हम ये भी देख लेते हैं कि यहाँ से क्वेश्चन कैसे आने वाले हैं, और वो देखेंगे काउंसिल ने जो अपना स्पेसिमेन या मॉडल पेपर जो इशू करा है वहाँ से पैटर्न जो चेंज हुआ है उस पैटर्न के हिसाब से पार्ट फर्स्ट में ऑब्जेक्टिव आते हैं और पार्ट सेकंड में यहाँ से डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन मिलेगा। तो पार्ट फर्स्ट के ऑब्जेक्टिव का जो मॉडल क्वेश्चन है वहाँ से पहला क्वेश्चन आपका है, डैश लिखा है, फिर यहाँ पे लिखा है industries are also known, are also known as household industry. इसका मतलब यही हुआ कि इसमें से ऑप्शन जो गिवन ऑप्शन है उसमें से कौन सी इंडस्ट्री को हाउस होल्ड इंडस्ट्री भी बोलते हैं। ऑप्शन है आपके पास में बेसिक इंडस्ट्री, बेसिक इंडस्ट्री या कोऑपरेटिव इंडस्ट्री या फिर कॉटेज इंडस्ट्री। और फोर्थ ऑप्शन इसलिए नहीं लिख रहे हैं क्योंकि शायद मिसप्रिंट की वजह से वहाँ पे फिर से बेसिक इंडस्ट्री ही लिख दिया इन्होंने। तो इन्हीं तीन में से एक आंसर करेक्ट है जो आपको बताना है। अगर आता हो तो आप कमेंट बॉक्स से बताओ, वरना चैप्टर पढ़ोगे तो आंसर मिल ही जाएगा। ठीक, ये भी बता देते हैं कि ये क्वेश्चन जो है वो आपके इस क्लासिफिकेशन वाले टॉपिक से उठाया गया है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन आपका है Rourkela steel plant Was built with the was built with the cooperation of dash है, और यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन ए है यूएसएसआर, ऑप्शन बी है जर्मनी, ऑप्शन सी है आपका Japan and D is France. यानी जो राउरकेला स्टील प्लांट है वो इन में से कौन सी कंट्री के कोऑपरेशन से बिल्ड किया गया है, इसका भी आप पता है आपको कि ये चीज़ यहाँ से उठाई गई है। और आंसर तो आप कर ही लोगे, या तो अभी कर लोगे या जब चैप्टर पढ़ोगे तब कर लोगे। यहाँ से पढ़ाते तो मैं एक चीज़ रिलेट करूँगा और अभी बताए दे रहा हूँ, इसलिए ये तुरंत वहाँ से लिंक हो जाएगा। रिलेट ये करूँगा कि ये जो चीज़ है कि कोई स्टील प्लांट जो है वो किसी कंट्री के कोऑपरेशन से बन रहा है, ठीक। ये चीज़ जब हम आपको पढ़ाएंगे प्रॉब्लम्स ऑफ इंडस्ट्री, ठीक, इसी टॉपिक में वो इन्वॉल्व है टॉपिक, तब ये चीज़ वहाँ से रिलेट होगी, ठीक है। तो अभी ये जो क्वेरी है वो माइंड में बना करके रखो। चलो ये हो गया ऑब्जेक्टिव टाइप। अब जो डिस्क्रिप्टिव वाला है तो क्वेश्चन नंबर टेन, पार्ट सेकंड का क्वेश्चन नंबर टेन जो है वो टेन मार्क्स का होता है और इंडस्ट्री से पूछा जाता है। तो वहाँ से क्वेश्चन, वहाँ से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, वहाँ सब, वहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है वो है explain the terms, explain the terms. और टर्म्स आपके हैं, पहला टर्म है आपका एंसिलरी इंडस्ट्री, आपको एंसिलरी इंडस्ट्री को एक्सप्लेन करना है। और दूसरा टर्म आपका है, आपको एक्सप्लेन करना है पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्री का, पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्री क्या होती है, ठीक है। और ये क्वेश्चन कहाँ से उठाया गया है आप जान ही जाओगे कि ये क्लासिफिकेशन से उठाया गया है, ठीक। चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है mention two problems, mention two problems faced by cotton textile industry. अभी मैंने कहा था ना कि प्रॉब्लम्स आपको पढ़नी ही पढ़नी है और वो प्रॉब्लम्स यहाँ से रिलेट करेंगी, तो यहाँ से आपको बताना है कि कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री कौन सी प्रॉब्लम फेस करती है, ठीक है। एक सेकेंड, ये क्वेश्चन टू टू मार्क्स के हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो कि थ्री मार्क का है वो है from where from where Tata Iron and Steel Company, इसी का शॉर्ट फॉर्म टिस्को है जो कि यहाँ सिलेबस में लिखा है। Steel company gets its supply, gets its supply of coal, iron and water supply, coal, iron and water. ठीक, ये चीज़ भी हम एक तो जब हम ये पर्टिकुलर इंडस्ट्री पढ़ेंगे तब भी पढ़ेंगे, ठीक है, और दूसरा जब हम factors location locating the industries या factors responsible for the location of industry industries पढ़ेंगे तब भी ये चीज़ पढ़ेंगे। ठीक, चलो थर्ड नंबर फोर्थ क्वेश्चन यहाँ से आया है। फोर्थ क्वेश्चन है आपका, what is the significance of, what is the significance of the electronic industry. ये आपके सिलेबस में है, electronic industry for education, entertainment, entertainment and research, and research. ठीक, ये टेन मार्क्स का हो गया। तो कुल मिला के हम ये जो चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं वो आपके बोर्ड के ट्वेल्व मार्क्स के लिए पढ़ने जा रहे हैं। तो ये तो हो गए जो बोर्ड ने आपके स्पेसिमेन क्वेश्चन या मॉडल क्वेश्चन दिए हैं। इसके अलावा फर्दर आपको प्रैक्टिस के लिए और ऐसे ही मॉडल क्वेश्चंस के लिए जहाँ से आप प्रैक्टिस कर पाओ और जो up to the board syllabus हो और बिल्कुल बोर्ड के पैटर्न पे हो, उसके लिए मैं आपको रिफ़र करूँगा ये ओसवाल की most likely ICSE question bank. ठीक है, इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, सारे चैप्टर्स एट अ ग्लांस आपको मिलेंगे, यानी समराइज तरीके से बुलेट नोट्स में है वो चीज़ें, पूरा चैप्टर इसमें कवर किया गया है जो कि रिवाइज सिलेबस पे है। ठीक, इसके अलावा आप देखोगे कि जैसे यहाँ पे एक्सप्लेन करने के लिए है, ठीक, और कहीं कहीं पे इसमें क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, गिव रीजन के मिलेंगे, डिफ्रेंशिएट के मिलेंगे, तो वो सब अलग-अलग चैप्टर में उन्हीं तरह के क्वेश्चंस दिए हैं और उनके आंसर्स भी इसमें दिए हुए हैं। इसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक है, जाकर के वहाँ से परचेज़ कर लीजिए। चलिए अब आते हैं टॉपिक पे, और सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे इसमें क्लासिफिकेशन ऑफ Industries. इसके पहले दो टर्म देख लेते हैं, उनको एक्सप्लेन कर लेते हैं। हो सकता है आपसे पूछ भी लिया जाए या आपके जानकारी के लिए ज़रूरी है कि इंडस्ट्री क्या होती है और इंडस्ट्रियलाइजेशन क्या होता है।
इंडस्ट्री क्या होती है और इंडस्ट्रियलाइजेशन क्या होता है। तो इंडस्ट्री एक एक्टिविटी है, क्या है? एक एक्टिविटी है। और कैसी एक्टिविटी इसको कह सकते हो कि इकोनॉमिक एक्टिविटी है, क्योंकि इकोनॉमिक से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये एक ऐसी इकोनॉमिक इंडस्ट्री है, ठीक, जो कि प्रोड्यूस करती है, यानी एक्टिविटी प्रोड्यूस करती है products and goods, products and goods. यानी अगर आपको इसको एक्सप्लेनेशन में लिखना हो तो आप इसको लिख सकते हो कि an economic activity concern with the production of goods and services. अब इंडस्ट्रियलाइजेशन क्या होता है, ठीक, तो इंडस्ट्रियलाइजेशन एक पीरियड है। Industrialisation refers to a period, एक ऐसा पीरियड है। और पीरियड कैसा है? ये पीरियड है सोशल एंड इकोनॉमिक चेंज का। सोशल एंड इकोनॉमिक चेंज का एक ऐसा पीरियड है, ठीक है, जो कि ट्रांसफॉर्म करता है, ट्रांसफॉर्म करता है ह्यूमन ग्रुप को, ट्रांसफॉर्म करता है ह्यूमन ग्रुप को एक एग्रेरियन सोसाइटी से, एग्रेरियन सोसाइटी से इंडस्ट्रियल सोसाइटी में, ठीक है, इंडस्ट्रियल सोसाइटी में। इसको और फर्दर एक्सप्लेन करते हैं। अब मान लो अगर इसको आपको लिखना हो यानी आंसर राइटिंग करनी हो तो आप इसको सीधा सीधा लिख सकते हो कि the period of social and economic change that transforms a human group from an agrarian society into industrial one. होता क्या कैसे है, जैसे जब इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हुआ, हिंदी में जिसको औद्योगिकरण कहते हैं, शुरू हुआ, उसके पहले ह्यूमन ग्रुप जो है या ह्यूमन सोसाइटी है वो कैसे रहती थी? Either they were dependent on the agriculture और हंटिंग, गैदरिंग, इस तरीके से प्राइमरी एक्टिविटीज़ में वो लोग क्या थे, इंगेज थे। जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, ठीक, तब क्या हुआ कि वो लोग, उनका जो रहने का तरीका था या जो उनकी जो प्राइमरी एक्टिविटीज़ थी वो सेकेंडरी में और टर्शियरी में क्या हो गई, चेंज हो गई। सेकेंडरी जो है वो प्रोडक्ट से रिलेटेड है, प्रोडक्ट से, प्रोडक्शन से, और यानी गुड्स के प्रोडक्शन से, और, अ, जो है यहाँ पे प्रोडक्ट्स, गुड्स एंड सर्विसेज हमको लिखना चाहिए था, तो और टर्शियरी जो है वो सर्विसेज से रिलेटेड है, ठीक। तो ये हो गया इंडस्ट्रियलाइजेशन, ये दो टर्म हो गए। अब हम लोग पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ Industries, ठीक है। तो Industries का क्लासिफिकेशन कई सारे बेसिस पे हो सकता है, तो वो बेस ले करके हम क्लासिफिकेशन इसका स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो बेस है, ठीक है, सबसे पहला जो बेस है वो है रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल के बेस पे Industries के टाइप। तो रॉ मटेरियल के बेस पे सबसे पहला आपका हो जाएगा एग्रो बेस्ड। अब ये तो नाम याद ही आ गया होगा क्योंकि सिलेबस में है ही और इसी पे आपको पढ़ना है। एग्रो बेस्ड का मतलब यही है कि जो Industries अपना रॉ मटेरियल, जो Industries अपना रॉ मटेरियल, ठीक है, कहाँ से लेती हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर से लेती हैं। कहाँ से लेती हैं?
एग्रीकल्चर सेक्टर से लेती है। वैसे Industries को हम क्या कहते हैं, एग्रो बेस्ड। नाम ही है वही भाई कि एग्रो से आप एग्रीकल्चर कर लो और एग्रीकल्चर बेस्ड Industries यानी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस पे बेस्ड Industries क्या कहलाएंगी, एग्रो Industries कहलाएंगी। ठीक, एग्जाम्पल लोगे जान ही जाओगे। जैसे अगर हम कॉटन टेक्सटाइल बोलें, कॉटन टेक्सटाइल, तो कॉटन टेक्सटाइल डिपेंड किस पे है, कॉटन पे। और कॉटन कहाँ से आता है, एग्रीकल्चर से आता है। ठीक, जूट की बात करें तो वो भी ऐसे है, शुगर की बात करें तो वो भी ऐसे है। ठीक, तो ये हो गया एग्रो बेस्ड। दूसरा ये भी आपके सिलेबस में है, अभी आपने सुना है, सुना सुनाया नाम है Mineral बेस्ड। और सेम जो इंडस्ट्री अपने रॉ मटेरियल में मिनरल्स को यूज़ करती हैं उन्हें क्या कहते हैं, Mineral based Industries कहते हैं। ठीक है, इसका एग्जाम्पल आपका है ही टिस्को है, Tata iron steel company, Rourkela petrochemical electric, जो कि आपके सिलेबस में ही है। ठीक, ये हो जाएंगी। अगला आपका है फॉरेस्ट बेस्ड, यानी जो इंडस्ट्री फॉरेस्ट के प्रोडक्शन पे बेस्ड हो, यानी फॉरेस्ट से जो चीज़ें निकलती हों उसके प्रोड्यूसर्स पे बेस्ड हो, वो फॉरेस्ट बेस्ड हो जाएंगी। जैसे फॉरेस्ट से आपका क्या क्या निकलता है, फॉरेस्ट से बहुत सारे रेसिन्स हैं, वैक्स हैं, ठीक, ये सारी चीज़ें। तो इसमें आपका क्या आ जाएगा, इसमें जैसे मान लो हम गए सिल्क इंडस्ट्री, ठीक है, नहीं सिल्क तो नहीं रखेंगे इसमें, इसमें हम रखेंगे जैसे प्लाईवुड इंडस्ट्री, सिल्क आ जाएगा आपके एनिमल प्रोड्यूस में, एनिमल बेस्ड वाले में, तो प्लाईवुड इंडस्ट्री हो गया, मैच स्टिक का हो गया, ठीक है, मैच स्टिक का हो गया, ये सब किस में आ जाएंगी, फॉरेस्ट बेस्ड में आपकी ये Industries आ जाएंगी। ठीक है, सबसे बड़ी इंडस्ट्री पेपर इंडस्ट्री। ठीक, इसके अलावा फोर्थ है या लास्ट है एनिमल बेस्ड, यानी जो एनिमल प्रोड्यूसर्स पे बेस्ड होती है। ठीक है, इसमें आपका सिल्क आ जाएगा, इसमें सिल्क आ जाएगा, जो पोल्ट्री है वो आ जाएगा। ठीक है, इस तरह की इंडस्ट्री किस में आ जाएंगी, एनिमल बेस्ड में आ जाएंगी। ठीक, डेयरी, डेयरी आ जाएगी इसमें। अगला बेसिस बेस लेते हैं, जैसे रॉ मटेरियल का बेस हो गया, अगला बेस लेते हैं, वो बेस है on the basis of product. Product के बेस पे Industries दो तरीके की होती हैं, जैसे इसमें चार तरीके की हुई, यहाँ पे दो तरीके की होती हैं। कौन कौन सी हैं, एक है लाइट इंडस्ट्री या लाइट वेट इंडस्ट्री, दूसरा हैवी। ये जैसा कि नेम से ही है कि इनका जो ये चाहे जो रॉ मटेरियल यूज़ करती हैं या जो इनका प्रोडक्ट होता है, ठीक है, जो प्रोड्यूस करती हैं वो चीज़ें वेट में कैसी हैं, लाइट वेट वाली हैं तो वो लाइट इंडस्ट्री है और हैवी वेट वाली हैं तो हैवी इंडस्ट्री। एग्जांपल की बात करोगे तो जैसे इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री तो वो लाइट इंडस्ट्री में आएगी और iron steel iron and steel industry जो है वो किस में आएगी, हैवी इंडस्ट्री में आएगी। ठीक, ये हो गया प्रोडक्ट के बेस पे। तीसरा बेस हम लेते हैं वो है on the basis of investment.
Investment and turnover. News वगैरह जब आप सुने होंगे तो वहाँ पे आप खूब बहुत ज़्यादा एमएसएमई सुने होंगे, ठीक है। क्या सुने होंगे? एमएसएमई। तो एक एम फार इसमें है माइक्रो, एक इसमें एस फार है स्मॉल और एम फार है मीडियम और ई फार इंटरप्राइज है। तो अब यहाँ से जान सकते हो कि इन्वेस्टमेंट और टर्नओवर के बेस पे Industries थ्री टाइप की होती है, माइक्रो, स्मॉल और मीडियम। इसमें क्या डिफरेंस है देखो, जो माइक्रो माइक्रो इंडस्ट्री होती है, ठीक, इसमें जो इन्वेस्टमेंट होता है वो not exceed to one crore, यानी वन करोड़ का होता है, इससे ज़्यादा नहीं होता। और ये क्या है, ये इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट। और जो टर्नओवर होता है वो फाइव करोड़ का होता है। स्मॉल में जो इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, स्मॉल में जो इन्वेस्टमेंट है वो टेन करोड़ का है और जो टर्नओवर है वो फिफ्टी करोड़ का है, ठीक। और मीडियम में फिफ्टी करोड़ का इन्वेस्टमेंट है और टू फिफ्टी करोड़ का टर्नओवर है। अब कहोगे सर ये तो हम याद कैसे करेंगे, ये तो कठिन हो गया। कुछ नहीं, वन करोड़ का इन्वेस्टमेंट है, अगर इसको फाइव से मल्टीप्लाई करते हो तो फाइव करोड़ हो जाता है, ये इसका टर्नओवर है। टेन करोड़ का एस्टिमेट है, इन्वेस्टमेंट है, into five fifty crore turnover है। फिफ्टी करोड़ इसका इन्वेस्टमेंट है, fifty into five two fifty crore इसका टर्नओवर है। तो ये हो गया किसके बेस पे, प्रोडक्ट के बेस पे, ठीक। अगला बेसिस हम लेते हैं ऑनरशिप का बेसिस। ऑनरशिप, मालिक कौन होगा, इंडस्ट्री का मालिक कौन है और उसके बेस पे, ठीक। बोर्ड खाली कर ले पहले। तो ऑनर कौन है, ऑनरशिप के बेस पे। तो इसमें एक तो हो जाएगा प्राइवेट सेक्टर की। प्राइवेट में क्या कि कुछ इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल क्या करेंगे, उस पब्लिक के ऑनरशिप होंगे, उस पब्लिक को ऑन करेंगे, ठीक। जैसे आपका रिलायंस इंडिया लिमिटेड हो गया, विप्रो हो गया, इन्फोसिस हो गया, ये सब किस में आ जाएंगे, प्राइवेट सेक्टर में आएंगे। पब्लिक सेक्टर जिसको आप सरकारी बोलते हो, गवर्नमेंट सेक्टर की बोलते हो, उन्हीं को हम पब्लिक सेक्टर कहते हैं। अब गवर्नमेंट की होने का मतलब ये नहीं है कि पूरी की पूरी गवर्नमेंट की, जैसे आप देखते हो कि लोग कहते हैं प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, गवर्नमेंट से जो है सेल किए दे रही सब कुछ, उसमें शेयर, शेयर जो है उसके सेल किए जाते हैं, ठीक है। तो पब्लिक सेक्टर वो नहीं जिसमें फिफ्टी परसेंट या इससे ज़्यादा शेयर गवर्नमेंट के पास होंगे। और ये रूल है कि जिसके पास में किसी इंडस्ट्री या किसी चीज़ का फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा शेयर होता है, डिसीजन मेकिंग पावर उसी के पास होती है, ठीक। तो वो इंडस्ट्री जिसमें फिफ्टी परसेंट ज़्यादा शेयर गवर्नमेंट के पास है, ठीक, वो किस में आएगी, पब्लिक सेक्टर में आएगी, उसमें डिसीजन मेकिंग पावर किसके पास है, गवर्नमेंट के पास है। इसके एग्जाम्पल, इसके एग्जाम्पल बता ही दिए थे, इन्फोसिस, विप्रो, ठीक है, रिलायंस, ये सब हो गया। पब्लिक सेक्टर के एग्जाम्पल जैसे आपका पब्लिक सेक्टर में आपका है बी एच ई एल, भेल यानी Bharat heavy electricals limited, SAIL steel authority of India limited, ठीक है, GAIL gas authority of India limited, ठीक, ये सब क्या है, ये सब पब्लिक सेक्टर के हैं। इसके अलावा ज्वाइंट सेक्टर का होता है। ज्वाइंट सेक्टर इन्हीं प्राइवेट और पब्लिक का मिला करके क्या होता है, ज्वाइंट सेक्टर होता है, ठीक। और इसके अलावा कोऑपरेटिव्स होते हैं, कोऑपरेटिव्स साउथ इंडिया में इस तरीके की इंडस्ट्री, शुगर इंडस्ट्री में इसका एग्जांपल आपको देखने को मिला कोऑपरेटिव में। कोऑपरेटिव में क्या होता है कि एक ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं, ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं, जैसे मान लो हम और आप हो गए और हम लोगों के सेम इंटरेस्ट हैं, और हम लोगों ने क्या किया कि अपना जो भी कैपिटल है और हमारे पास जो भी मटेरियल रिसोर्सेज हैं वो किसी एक जगह पूल कर दिया, यानी इकट्ठा कर लिया, और उससे कोई इंडस्ट्री ऐसा कुछ चला रहे हैं, ठीक है, तो वो किस में आ जाता है, वो कोऑपरेटिव में आ जाता है। और उसका जो प्रॉफिट होता है वो मतलब जैसे पार्टनरशिप में वो चलता है ना, तो उसमें जो प्रॉफिट होता है वो जिस हिसाब से हम लोगों ने अपना रिसोर्स या कैपिटल इन्वेस्ट किया है उसी हिसाब से उसका शेयर हमको मिल जाता है। कोऑपरेटिव्स वगैरह या कोऑपरेटिव सोसाइटी का नाम आप लोग सुने होंगे, ठीक है। अब इसके बाद में हमारा आ गया basis of location and market, location and market, इसके बेस पे तो यहाँ पे एक है आपका विलेज इंडस्ट्री और दूसरा है आपका कॉटेज इंडस्ट्री। विलेज इंडस्ट्री वो है जो कि मार्केट की लोकल नीड को पूरा कर देती है और इसका रॉ मटेरियल भी लोकली मिल जाता है, ठीक, उसको हम क्या कहते हैं, विलेज इंडस्ट्री कहते हैं। गांव के लोग ही एज अ लेबरर उसमें इन्वॉल्व होते हैं, ठीक, तो ये विलेज इंडस्ट्री है। इसमें जैसे पॉटरी मेकिंग, हैंडक्राफ्ट, ये सब इसमें आ जाएंगे। कॉटन इंडस्ट्री को हाउस होल्ड इंडस्ट्री कहते हैं। अब अगर आपने अभी मेरा वीडियो ध्यान से देखा होगा तो आपको याद होगा कि मॉडल पेपर में यहीं से ये क्वेश्चन पूछा गया है किस इंडस्ट्री को हाउस होल्ड इंडस्ट्री कहते हैं, ठीक, तो कॉटेज इंडस्ट्री को हाउस होल्ड इंडस्ट्री कहते हैं। इसमें क्या होता है कि एक ही फैमिली का हाउस होल्ड इसीलिए कहते हैं कि फैमिली के लोग ही उसमें इन्वॉल्व होते हैं। इसमें भी पॉटरी और जो हैंडलूम, ठीक है, क्राफ्ट, ये सब इसमें आ जाएंगे। जो घर में लोग छोटा-छोटा काम करते हैं, ठीक, वो इसमें आ जाएगा कॉटेज इंडस्ट्री में, लोकेशन मार्केट पे हो गया। अगला है प्रोडक्ट के बेस पे। किसके बेस पे? प्रोडक्ट के बेस पे। प्रोडक्ट के बेस पे इंडस्ट्रीज फोर टाइप की होती हैं। कितने टाइप की? फोर टाइप की। सबसे पहले है बेसिक इंडस्ट्री, इसका एक्सप्लेन एक्सप्लेनेशन पूछा गया है, ठीक है, बेसिक इंडस्ट्री का पूछा गया है, बेसिक इंडस्ट्री, और या इसको हम कहते हैं प्राइमरी इंडस्ट्री। दूसरा है सेकेंडरी या consumer industry, consumer industry. Third है हमारा टर्शियरी और फोर्थ है एंसिलेरी। एंसिलेरी भी पूछा गया है वहाँ पे, ठीक है। चलो जान लेते हैं क्या होता है। बेसिक जैसा इसका नाम है या प्राइमरी जैसा कि इसका नाम है, ऐसी इंडस्ट्रीज जो किसी अगले इंडस्ट्रीज के लिए बेसिक स्ट्रक्चर्स या रॉ मटेरियल अवेलेबल कराती हैं, उन्हें क्या कहते हैं? बेसिक इंडस्ट्री, ठीक। जैसे मान लो आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है, तो यहाँ से मशीन्स बनेगी और उन मशीन पे सेकेंडरी सेक्टर की मान लो जैसे एक शुगर इंडस्ट्री है तो यहाँ जब मशीन बनेगी वही यूज होगी शुगर इंडस्ट्री के लिए। तो इसलिए आयरन स्टील इंडस्ट्री कैसी है, बेसिक इंडस्ट्री है या प्राइमरी इंडस्ट्री है। सेकेंडरी को कंज्यूमर इसलिए कहा गया है कि क्योंकि बेसिक इंडस्ट्री से निकलने वाले वहाँ से ये चीज़ें लेती हैं, अपने में यूज़ करती हैं, चाहे वो रॉ मटेरियल हो या मशीन्स हो, उनको ये यूज़ करती हैं अपने में, और इसके बाद में ये जो प्रोडक्ट बनाती हैं वो सीधे कंज्यूमेबल होता है, वो सीधे कंज्यूम किया जा सकता है, चाहे शुगर हो या कॉटन हो, कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री से। ठीक, तो ये हो गई सेकेंडरी में। टर्शियरी, जैसा कि आप इकोनॉमिक एक्टिविटी में प्राइमरी एक्टिविटी, सेकेंडरी और टर्शियरी देखते हो, तो उसमें भी टर्शियरी जैसा कि सर्विस सेक्टर होता है, ये भी सर्विस सेक्टर है। क्या है? सर्विस सेक्टर, जिसमें बैंकिंग, टेलीफोन या ये सब चीज़ें आती हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह टर्शियरी में आ जाती हैं। ठीक है, अब इसके बाद में नेक्स्ट हमारा है ट्रांसपोर्ट भी इसी में आता है। फिर एंसिलरी, एंसिलरी इंडस्ट्री ऐसी इंडस्ट्री होती है जो छोटे छोटे कंपोनेंट किसी आ, बड़ी इंडस्ट्रीज़ के लिए बनाती है। जैसे मान लो एक ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है और वहाँ से गियर, हेडलाइट, ये सब चीज़ें जो बनती हैं वो वो क्या होती है, एंसिलरी इंडस्ट्री होती है। रीड कर देते हैं जो नोट्स है कि manufacturing tools, components and machines required by big industries like heavy electrical industry, aircraft industry, locomotives, buses. ठीक, ये स, इस, इन सब के लिए for example automobile ancillary industries provide supporting equipment like tyres, batteries, brakes, headlights, mirrors etcetera. ठीक, तो ये कुल मिलाकर के हो गया क्या, क्लासिफिकेशन। अब इसके बाद में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है और सारी इंडस्ट्रीज जब हम पढ़ रहे होंगे तो वहाँ पे वो हेल्प करेगा, वो है factors affecting the location of industries, उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें है रॉ मटेरियल। ठीक, अभी इसको हम एक्सप्लेन करते हैं एक एक करके। ठीक, raw material, climate, water supply, energy, transport, labour, market, capital, government policy. इसमें ये इतने जो हैं नंबर डाल लेते हैं, one two three four five six seven eight nine. Eight जो है इनको हम कहते हैं जियोग्राफिकल फैक्टर, जियोग्राफिकल फैक्टर, और इनको हम कहते हैं इकोनॉमिक या कॉमर्शियल फैक्टर, कॉमर्शियल फैक्टर। चलो देखते हैं इनका क्या इम्पैक्ट होता है किस पे। देखो रॉ मटेरियल की बात करेंगे तो किसी भी इंडस्ट्री के पास में जितना पास में रॉ मटेरियल होगा, ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट उतनी कम आएगी। भाई इंडस्ट्री हम यहाँ से रॉ मटेरियल लेकर के आ रहे हैं तो ट्रांसपोर्ट का कॉस्ट ज़्यादा पड़ेगा, अगर रॉ मटेरियल पास में ही है तो उसका कॉस्ट कम पड़ेगा। इसलिए कोई भी इंडस्ट्री लोकेट होती है अपने आसपास में रॉ मटेरियल देख करके। एग्जाम्पल अगर लोगे तो अहमदाबाद और मुंबई में कॉटन टेक्सटाइल Industries हैं और आपको पता है कि गुजरात और महाराष्ट्र दोनों जगह ब्लैक सॉइल है, ब्लैक कॉटन सॉइल है और वहाँ पे कॉटन क्या होता है, प्रोड्यूस होता है, ठीक। वेस्ट बंगाल में जूट Industries है और वेस्ट बंगाल में जूट प्रोड्यूस होता है, ठीक। तो वो रॉ मटेरियल पे बेस होती है। हाँ, जब थोड़ा और बड़े लेवल पर ये चीज़ें पढ़ोगे तो और कई सारी चीज़ें उसमें मैटर करेंगी। जैसे भाई इंडस्ट्री है, एक जगह इंडस्ट्री है, रॉ मटेरियल है, मार्केट यहाँ है, तो अब इंडस्ट्री अभी हटा दो, जैसे रॉ मटेरियल यहाँ मिल रहा है, मार्केट यहाँ मिल रहा है, ठीक। अब इंडस्ट्री जैसे मान लो यहाँ इस्टेब्लिश हो रही है तो प्रोड्यूस जो प्रोडक्ट्स हैं उसको मार्केट तक ले जाने में भी तो ट्रांसपोर्ट का खर्चा आएगा। तब कई चीज़ें उसमें देखी जाती हैं कि जैसे रॉ मटेरियल मान लो हैवी रॉ मटेरियल है जो कि प्रोडक्शन के बाद में वो अपना वेट लूज़ कर देगा, तो ऐसा अगर रॉ मटेरियल है तब इंडस्ट्री रॉ मटेरियल के पास में होगी। लेकिन अगर रॉ मटेरियल इस तरीके से है कि वो अपना वेट लूज़ नहीं करेगा, ठीक है, प्रोडक्शन के बाद में, तो इंडस्ट्री जो है वो रॉ मटेरियल के पास में भी हो सकती है, मार्केट के पास भी हो सकती है, बीच में कहीं भी हो सकती है, ठीक। ये हो गया रॉ मटेरियल का। अब देखते हैं क्लाइमेट का। क्लाइमेट दो तरीके से अपना प्रभाव डालता है, दो तरीके से इम्पैक्ट पड़ता है इसका। एक तो लेबर फोर्स पे, लेबर फोर्स की एफिशिएंसी पे। भाई अगर मान लो खूब तेज़ धूप हो रही, खूब ज़्यादा गर्मी है तो लेबर काम नहीं कर पाएंगे, इसलिए एक हेल्दी क्लाइमेट चाहिए, पहला चीज़। दूसरा, अगर क्लाइमेट ज़्यादा एक्सट्रीम नहीं है, ठीक, तो कॉटन टेक्सटाइल जैसे इंडस्ट्री के लिए वो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। अगर जैसे कि अगर मुंबई या अहमदाबाद यहाँ पर लोग हैं तो वहाँ पे मैरीन क्लाइमेट होती है और उसकी वजह से जो कॉटन के जो थ्रेड होते हैं वो ब्रेक नहीं होते हैं, अच्छा कॉटन बन जाता है। ये क्लाइमेट का इम्पैक्ट हो गया। वाटर सप्लाई की बात करोगे तो वाटर सप्लाई किसी भी इंडस्ट्री के लिए कई तरीकों से काम में आता है, ठीक। कहीं पे कूलिंग के लिए, कहीं पे वॉशिंग के लिए, जैसे लेदर इंडस्ट्री है तो वॉशिंग के लिए, कॉटन टेक्सटाइल है तो वॉशिंग के लिए, ठीक। कोई इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री या इस तरीके से इंडस्ट्री है, आयरन स्टील है तो वहाँ पे कूलिंग के लिए इसका यूज होता है। एनर्जी किसी भी इंडस्ट्री के लिए अनइंटरप्टेड एनर्जी चाहिए और इसीलिए वाटर सप्लाई में जान लो, इसीलिए आप कोई भी इंडस्ट्री देखोगे तो वहाँ पे कोई ना कोई रिवर आपको मिल जाएगी, नहीं वो रिवर देख करके इस्टेब्लिश हुई हैं। एनर्जी की बात करोगे तो या तो वो किसी कोल रिसोर्स के पास में या तो वहाँ पे कोई हाइडल प्रोजेक्ट है, ठीक, तो वहाँ से उनको एनर्जी मिलती है। ट्रांसपोर्ट की बात करोगे तो रॉ मटेरियल में भी ट्रांसपोर्ट का मैंने नाम नाम लिया ही था। किसी इंडस्ट्री तक चाहे रॉ मटेरियल पहुंचाना हो या वहाँ से जो प्रोडक्ट्स हैं उसको मार्केट तक पहुंचाना हो, इसके लिए ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत होती है। और ये इंटर इंटरडिपेंडेंट है। हो सकता है इंडस्ट्री पहले बनी हो फिर वहाँ पे ट्रांसपोर्ट फैसिलिटेट किया हो, या अच्छा ट्रांसपोर्ट दे करके इंडस्ट्री बनी हो, ये तो इंटरडिपेंडेंट हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं लेबर की। किसी भी इंडस्ट्री में लेबर की नीड पड़ती है, ठीक, और वैसे भी किसी इंडस्ट्री के लोकेशन में लेबर कहाँ से हैं ये भी मैटर करता है, ठीक। अब जैसे मान लो कि अगर किसी एक प्लेस पे लेबर हैं और यहाँ पे रॉ मटेरियल है और लेबर यहाँ तक पहुँचाने में कॉस्ट ज़्यादा आ रहा है, लेकिन अगर रॉ मटेरियल यहाँ पहुँचा जाए तो कॉस्ट कम आ रहा है, तो इंडस्ट्री लेबर के पास में इस्टेब्लिश हो जाएगी। कुल मिलाकर के वहाँ पे मिनिमम कॉस्ट थ्योरी देखी जाती है, ठीक है, जो कि वेबर की है, ठीक, ये हाई क्लासेस में आप पढ़ोगे।
वैसे ज़्यादातर Industries हैं तो वहाँ पे हिंटरलैंड से, हिंटरलैंड मतलब होता है, हिंटर माने बैक और लैंड माने एरिया, तो Industries के जो आ, पीछे का रीजन होता है, मतलब जो इंटीरियर रीजन होता है उसको हिंटरलैंड बोलते हैं। तो वहाँ से लेबर चले आते हैं। जैसे आप देखो कि यूपी से, बिहार से, इन सब जगह से लेबरर्स मुंबई जाते हैं, दिल्ली जाते हैं, तो वो चीज़। फिर मार्केट की बात करोगे तो भाई बन गया, अब उसको बिगाड़ेगा कौन, सॉरी सॉरी क्या मतलब एक मजाक मज़ेदार तरीके में कह दिए कि भाई कोई प्रोड्यूस है तो वो कहाँ कंज्यूम होगा, उसके लिए एक मार्केट चाहिए, ठीक। तो किसी भी इंडस्ट्री के लिए मार्केट की लोकेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अब जैसे अब एम एन सीज आ गई हैं, मल्टीनेशनल कंपनी, तो आप इसमें देखोगे चीज़ें असेंबल हो रही हैं, कुछ जो है कंपोनेंट्स कहीं बन रहे हैं, कुछ कहीं बन रहे हैं, फिर असेंबल मार्केट के पास जा कर के हो रहे हैं और वहाँ पर वो सेल हो रहे हैं, ठीक। फिर कैपिटल की बात करो, कोई भी इंडस्ट्री इस्टेब्लिश करने में, उसको रन करने में हमेशा कैपिटल की नीड होती है, पैसे ही नहीं है तो वही कहाँ से चलेगी। और आप यहाँ पर देखोगे कि कॉमर्शियल, बैंकिंग, फाइनेंस, ये सब सारी चीज़ें बड़ी सिटीज़ में मिलती हैं, इसीलिए जो Industries होती हैं they tend to establish in the, जो Industries होती हैं they tend to establish in the cities. Question पूछा जा सकता है गिव रीज़न में, ठीक, कि Industries जो है वो सिटीज़ में इस्टेब्लिश क्यों होती है। फिर गवर्नमेंट पॉलिसी सबसे बड़ी बात है, कोई गवर्नमेंट किसी किसी इंडस्ट्री को कितना ज़्यादा इनकरेज करती है बहुत मैटर करता है, ठीक। किसी भी कंट्री का इंडस्ट्रियलाइजेशन और ख़ास करके जो डेवलपिंग कंट्रीज है, हालांकि सारी कंट्रीज़ के लिए गवर्नमेंट कितना ज़्यादा सपोर्टिव है बहुत ज़्यादा मैटर करता है। और गवर्नमेंट कैसे सपोर्टिव हो सकती है, उसकी जो एक्सपोर्ट या इंपोर्ट ड्यूटी है वो कम करके, सब्सिडी दे करके, क्रेडिट फैसिलिटीज आसान करके, ठीक, इन सब तरीक़ों से क्या है वो मदद कर सकती है। अगर आप देखे होगे, देखे क्या होगे, पढ़े हो हिस्ट्री भी आप साथ साथ में पढ़ रहे हो, किस तरीके से इंडिया की जो इंडिजीनियस Industries थी वो कैसे ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ख़त्म कर दी और अपने वहाँ की इंडस्ट्री को बढ़ा लिया, वो गवर्नमेंट पॉलिसी ही तो थी। अगर वहाँ से आप चीज़ें सीधे हिस्ट्री से रिलेट करोगे तो ये चीज़ आप अच्छे से समझ पाओगे। तो ये हो गया factors affecting the location of industries. और अब इस वीडियो का लास्ट टॉपिक देखते हैं, क्योंकि अगला वीडियो जो Agro based Industries का है वो आपको इसके बाद में मिलेगा। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल का नोटिफिकेशन ऑन करना है, जिससे कि वीडियो आपको मिल जाए। तो सबसे अब हम यहाँ पे क्या देखेंगे, यहाँ पे देखेंगे कि Importance क्या है। और दो चीज़ें मतलब जो बताने जा रहे हैं उससे वो दो क्वेश्चन का आंसर है, चाहे आपको Importance ऑफ Industries और चाहे को नीड फॉर द Industries, ठीक। तो सबसे पहले पहला नी, इसको नीड कह लो या Importance कह लो, नीड कह लो या Importance कह लो, दोनों बात एक है। मैक्सिमम थ्री पॉइंट्स आपको लिखने होते हैं, पेपर के हिसाब से फाइव लिखोगे बहुत अच्छा है, ठीक। तो देखो सबसे पहले इंडिया जो है वो एक एग्रीकल्चरल कंट्री है, एग्रीकल्चरल कंट्री है, एक एग्रेरियन कंट्री है, आपको पता है। अब एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट भी Industries के थ्रू ही हो सकेगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन के थ्रू हो सकेगा। कैसे भाई, मशीन्स बनेंगी, नई टेक्नोलॉजी आएगी तो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस ज़्यादा बढ़ेगा, ठीक है। जैसे नई नई मशीन्स, नए नए तरीके के प्लोज, ये सब आएंगे तो बढ़ेगा, ठीक। तो ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा क्या हो गया, जो एम्प्लॉयमेंट है, एम्प्लॉयमेंट है वो केवल एग्रीकल्चर सेक्टर से सबको एम्प्लॉयमेंट नहीं दिया जा सकता है, सबको रोजगार नहीं दिया जा सकता है, ठीक है। यानी प्राइमरी सेक्टर में सबको एम्प्लॉयमेंट नहीं दी जा सकती, इंडस्ट्री जो है वो सेकेंडरी सेक्टर में आती है। तो जब इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा तो इवन एग्रीकल्चर में भी एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा और इंडस्ट्रियल सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, और Industries जब बढ़ेंगी तो टर्शियरी सेक्टर में भी ये चीज़ें आगे काम करेंगी, तो एम्प्लॉयमेंट के लिए ज़रूरी है। तीसरा आपका इंफ्रास्ट्रक्चर, कोई कंट्री कितना ज़्यादा डेवलप है, ठीक, ये वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर बताता है। आप जैसे जब इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा तभी तो रेलवेज, रोड्स, बिल्डिंग्स, ठीक, ये सब चीज़ें बनेंगी। Then किसी कंट्री की सिक्योरिटी के लिए, अब भाई कहोगे कि इंडस्ट्रियलाइजेशन का सिक्योरिटी से क्या लेना देना है, तो इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा, मशीन्स बनेंगी, और मशीन्स में ही डिफेंस के भी तो सामान बनेंगे, तो डिफेंस सेक्टर में जो कंट्री मजबूत होगा वो उसकी सिक्योरिटी बढ़िया होगी। अब तो इसको लोगों ने बिजनेस भी बना लिया है, और अगर आप इंटरेस्टेड हो I R यानी इंटरनेशनल रिलेशंस में, तो आप वहाँ पे जानोगे कि जो बड़े डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो किन्हीं दो कंट्रीज़ को आपस में लड़ा देते हैं और फिर अपने जो आर्म्स एंड एम्यूनिशन है वो सेल करते हैं, उनकी मार्केट बनाते रहते हैं, ठीक, इसमें हो गया। इसके अलावा जब Industries फ्लोरिश होंगी, ठीक है, प्रोडक्ट निकलेगा, चाहे एग्रीकल्चर सेक्टर से हो या इंडस्ट्रियल सेक्टर से हो, तो उसका एक्सपोर्ट होगा, और एक्सपोर्ट होगा तो हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज या फॉरेन करेंसी आएगी, और जिसके पास जितना ज़्यादा फॉरेन करेंसी होती है वो कंट्री जो इकोनॉमिक क्राइसिस वगैरह होता है उस टाइम पे सबसे ज़्यादा पावरफुल होती है, जिसके पास जो है फॉरेन करेंसीज होती हैं, ठीक, इस तरीके से। तो ये फाइव पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए। ये इसको कह सकते हो, चाहे कहो कि नीड फॉर Industries और चाहे कहो आप इसको कि Importance ऑफ Industries. अब अगला वीडियो हम लोग पढ़ेंगे उसमें Agro based Industries, और उसके बाद वाले में पढ़ेंगे हम लोग Mineral based Industries. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।